हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने Besan ke Ladoo बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि हम किस तरह से बनाते हैं। इन्हें हम काफ़ी टाइम तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। ये मैंने एक किलो बेसन लिया है, राजधानी बेसन। अब हम एक भारी तले की कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम बेसन डालेंगे। अब हम इसमें घी डालेंगे। आप चाहें तो घी को मेल्ट करके भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आवश्यकता होगी तो थोड़ा सा और डालेंगे। घी हम इसमें इतना डालेंगे कि जिससे कि आसानी से और अच्छे से भुन जाए। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम की हुई है, जिससे कि घी मेल्ट हो जाए। अगर हाई फ्लेम रखेंगे तो बेसन जल जाएगा। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब घी हमारा मेल्ट होने लगा है। अब ये घी बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है बेसन के साथ। अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे, लेकिन मेरे को थोड़ा सा घी कम लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा घी और डालूँगी मैं, क्योंकि मेरे को इसमें ड्राई फ्रूट भी डालने हैं। मैं ड्राई फ्रूट वाले लड्डू बनाऊँगी। ये मैंने हाफ कप काजू, हाफ कप बादाम लिए हैं, थोड़ी सी खरबूजे की मींग, किशमिश और ये मखाने लिए हैं दो कप। काजू बादाम को हम मिक्सी के जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे और इसी में हम मखाने भी पीस लेंगे। अब ये मैंने दरदरे पीस लिए हैं ड्राई फ्रूट को। इसे हम एक बाउल में निकालेंगे। बेसन की मैंने लो फ्लेम की हुई है। यहाँ पर मैंने दो चम्मच घी और डाला है। अगर आपको बिना ड्राई फ्रूट के बनाने हैं तो यहाँ पर घी और नहीं डालेंगे, लेकिन मैं ड्राई फ्रूट के बनाऊँगी तो इसलिए मैंने थोड़ा सा घी और डाला है। ज़्यादा घी डालने से एक तो बेसन अच्छे से आसानी से भुनता है और खाने में भी टेस्ट अच्छा आता है। हम ड्राई फ्रूट अलग से नहीं भूनेंगे, इसी के साथ भूनेंगे। अब ये घी बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है और मेल्ट भी हो गया है सारा। इसे चलाने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। इसे हमें मीडियम फ्लेम से भूनना है, ज़्यादा हाई फ्लेम से नहीं भूनेंगे, वरना खाने में कच्चापन आएगा। इसे हमें लगातार चलाना है और तली तक चलाएँगे। इसी तरह से अलट पलट करते हुए इसे चलाते रहेंगे। अब इसमें झाग आने लगे हैं और चलाने में और भी ज़्यादा हल्का हो गया है तो इसमें हम एक से दो बार पानी की छींटे देंगे। इससे besan ke Ladoo में करारापन आता है और टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होते हैं। अगर आप बिना ड्राई फ्रूट के बना रहे हैं तो भी पानी के छींटे ज़रूर देने चाहिए, इससे करारापन आता है। या फिर आप यहाँ पर थोड़ी सी सूजी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ बेसन के बना रही हूँ। इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे और अभी इसे भूनना है जब तक ये बिल्कुल गोल्डन ना हो जाए। अब ये बेसन हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है। इसे एक दो मिनट चलाने के बाद हम इसमें जो हमने दरदरे कुटे हुए ड्राई फ्रूट रखे हुए हैं उन्हें हम इसमें मिक्स कर देंगे। ड्राई फ्रूट डाल के भी अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे भूनेंगे। यहाँ पर भी हम इसे तली तक चलाएँगे। अब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, लेकिन इसे हमें भी और भूनना है। पाँच मिनट तक और भूनेंगे। अब ये बहुत अच्छे से भुन गया है तो लास्ट में हम इसमें खरबूजे की मींग भी डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम इसकी गैस बंद कर देंगे और किशमिश भी डाल देंगे। अब हम इसमें इसी तरह से अलट पलट कर देंगे और ठंडा होने देंगे इसे। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसके लड्डू तैयार करेंगे।
अब हम लड्डू के लिए चीनी को पीस लेंगे। इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। आप चीनी की जगह बूरा भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये चीनी को मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है। बेसन को भुने हुए काफ़ी टाइम हो गया है, इसे दो घंटे हो गए हैं और ये बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब ये बिल्कुल भी गर्म नहीं है, गर्म में नहीं डालेंगे वरना चीनी पिघल जाएगी। अब हम इसमें मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये मैंने एक किलो बेसन में 800 ग्राम बूरा चीनी डाली है। एक बार टेस्ट करके देख लेंगे, अगर कम लगेगी तो थोड़ी सी चीनी और डाल देंगे पीस कर। चीनी को या बूरा को अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर इसके हम लड्डू बनाएँगे। इसमें मुझे चीनी कम लग रही है तो मैं इसमें थोड़ी सी चीनी और डालूँगी। ये मैंने एक किलो में थोड़ी सी चीनी बचा ली थी, बाकी की भी इसी में डाल देंगे। मैंने एक किलो बेसन लिया था तो एक किलो ही चीनी डाली है। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसके लड्डू बनाएँगे। इन्हें हम काफ़ी टाइम तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। अब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है, इसके हम लड्डू बना लेंगे। ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। छोटे बड़े जैसे भी आप चाहते हैं उसके हिसाब से लड्डू बांध लेंगे। मैंने सारे ड्राई फ्रूट इसके अंदर डाल दिए हैं, आप चाहें तो ऊपर भी लगा सकते हैं। इसी तरह से हम बाकी के भी बना लेंगे। जैसे मैंने ये दो लड्डू बनाए हैं, बाकी के भी मैं इसी तरह से बना लूँगी। अब ये हमारे सभी लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। Thank you.